तो हेलो बच्चों, स्वागत है आपसे एक Baisu Academy के ऊपर में। आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे atom and atom and molecule chapter को। क्लास नाइन्थ का चैप्टर नंबर थर्ड है और जो भी टॉपिक हम बोलेंगे और उसका आप अगर नोट डाउन करना चाहते हैं तो नोट डाउन कर लीजिएगा। पेन और कॉपी लेकर के बैठ जाइए और नोट डाउन करते चलिएगा। पूरी टॉपिक अगर क्लियर नहीं होती है तो आप कमेंट भी करके बताइएगा हमें, ठीक है। तो एटम एंड मॉलिक्यूल्स चैप्टर को शुरू करें उससे पहले एक चीज़ और कि आप लोग का Baisu Academy का जो परिवार है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है, तो इसे और थोड़ा सा तेज़ी रफ्तार दीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों से भी करवाइए, ठीक है, जिससे कि हम लोग लाइव क्लासेज जो है वो ले पाएँ यहाँ पर, ठीक है। इसके अलावा भी कोई डाउट्स होगा तो आप हमें व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम पे भी डिस्क्रिप्शन में लिंक है आपको, आप फॉलो करके वहाँ पास भी आप हमसे क्लियर करवा सकते हैं डाउट, जो भी आपको होगा वहाँ पास आप पूछ सकते हैं। तो चलिए हम इस चैप्टर को शुरू करें। Atoms and molecules. देखिए एटम सबसे पहला जब भी आप एटम एंड मॉलिक्यूल चैप्टर की हेडिंग आप पढ़ते हो तो उसके बारे में जानना जरूरी है कि आप जिस चैप्टर को पढ़ रहे हो उस चैप्टर के बारे में पहले, उसके अंदर में तो क्या है उसको पहले बाद में जानेंगे। तो atoms क्या होता है, देखिए atoms क्या है, एटम है a smallest particles of an elements, ठीक है, जिसको एटम कहा जाएगा। Smallest particles of an elements बोल सकते हैं इसको, atoms को। मॉलिक्यूल्स क्या होता है, तो मॉलिक्यूल्स है स्मॉलेस्ट पार्टिकल ऑफ कंपाउंड, ठीक है, एटम से ही मिलकर के मॉलिक्यूल्स बनते हैं, ठीक है, एटम से मिलकर के मॉलिक्यूल्स, मॉलिक्यूल्स बोलते हैं। तो आप अगर एटम का डेफिनेशन लिखना चाहेंगे तो क्या लिखेंगे, smallest particles of an elements, ठीक है। मॉलिक्यूल्स क्या लिखेंगे, मॉलिक्यूल का डेफिनेशन हो जाएगा स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स ऑफ अ कंपाउंड, ठीक है। इसका एग्जांपल की बात कर ले तो सोडियम एटम है, सोडियम में बोले तो सोडियम एटम हो गया, और मॉलिक्यूल्स में हो गया वाटर का एच टू ओ बोले तो यहाँ पास आपका हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जो है मिल करके एक, एक कंपाउंड बना एच टू ओ, ये मॉलिक्यूल्स के एग्जाम्पल्स में हो गया। दूसरी चीज़ हम चले इससे आगे बढ़े तो जब एटम एंड मॉलिक्यूल्स चैप्टर में हुआ क्या था, ये एंटोनी लवोजियर, ठीक है, इन्हें मॉडर्न केमिस्ट्री में इनका काफ़ी ज़्यादा श्रेय रहा है, और जोसेफ एल प्राउस्ट दो साइंटिस्ट थे, उन्होंने इसके बारे में जो है बताया, फाउंडेशन दिया था केमिकल साइंस, केमिकल साइंस में, ठीक है, केमिकल इस्टेब्लिश किए दो इंपॉर्टेंट रूल्स, ठीक है, दो इंपॉर्टेंट रूल दिया इन्होंने। वो फर्स्ट रूल्स जो आपका बता, बता दें तो लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन, ठीक है, लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन क्या होता है और इसके बारे में और आगे जाने तो लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन को भी दो भागों में बांटा गया है, ठीक है, लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन को दो भागों में बांटा गया। फर्स्ट लॉ की अगर हम बात कर ले तो वो है law of conservation of mass, दूसरा लॉ है, लॉ है लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन। एक एक करके हम दोनों लॉ को डिस्कस करें तो सबसे फर्स्ट में यहाँ पास हो जाता है क्या, लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन, और दूसरा होता है law of, sorry law of conservation of mass. Conservation of energy आपने प्रीवियस क्लासेज में पढ़ के आए होंगे, और यहाँ पास है कांस्टेंट प्रोपोर्शन दूसरा लॉ, यहाँ पास कांस्टेंट कंजर्वेशन ऑफ मास भी है। तो सबसे पहले कंजर्वेशन ऑफ मास की बात कर लें तो इसके अनुसार क्या होता है, it state that mass can, can be neither created nor be destroyed in any chemical reaction. अगर कोई केमिकल रिएक्शन होता है, केमिकल रिएक्शन क्या होता है कि जब दो या दो से अधिक एलिमेंट्स और कंपाउंड कंबाइन करके एक रिएक्शन करे या रिएक्ट करे तो उस पूरी प्रोसेस को क्या कहते हैं, केमिकल रिएक्शन कहते हैं। तो लॉ ऑफ कंजर्वेशन क्या कहते हैं कि केमिकल रिएक्शन के दरमियान जब केमिकल रिएक्शन होगा तो उस वक्त किसी भी तरह का मास का मास को क्रिएट नहीं किया जा सकता और ना ही उसे डिस्ट्रॉय किया जा सकता है, ठीक है। तो ये नोट डाउन करना चाहें तो आप नोट डाउन कर सकते हैं। एक बार वापस से बोल दे रहे हैं कि इसके अनुसार क्या होगा कि मा, मास जो है mass can neither be created nor be destroyed in a chemical reaction. दूसरा लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन क्या, तो लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन का क्या होता है, इसके अनुसार क्या होता है कि during a chemical reaction, chemical reaction के दरमियान जब होगा तो the sum of the mass of the reactant and product remains unchange, ठीक है, चेंज नहीं होगा। यानी रिएक्टेंट का जो मास होगा और जो उसका प्रोडक्ट का रिएक्टेंट क्या होगा, जो जो कंपाउंड में, जैसे अगर हम बात कर लें hydrogen H two plus O two, ठीक है, और मिल करके बना मेरा क्या कंपाउंड एच टू ओ, तो ये दोनों क्या हो जाता है, ये दोनों इधर साइड वाले रिएक्टेंट और ये प्रोडक्ट हो जाता है। तो इसका जो मास होगा और इसका जो मास होगा वो रिमेन्स सेम हो जाएगा, ठीक है, इन दोनों का मास कोई भी चेंज नहीं होगा। तो ये कांस्टेंट प्रोपोर्शन का यहाँ पास से आया, ठीक है। नेक्स्ट वन चले यहाँ पास, तो सॉरी वो ये लॉ जो है law of conservation of mass में ही होगा, सॉरी आपको मैंने गलत बता दिया यहाँ पास। दूसरा लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन की ओर चले तो लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन को अब हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन को, ठीक है। कांस्टेंट प्रोपोर्शन क्या कहता है, इसके अनुसार क्या कहता है कि chemical substance, it state that in a chemical substance the elements are always present in a definite proportion of proportion by mass. उसके पहले भी मैंने वही वो चीज़ यहाँ पास भी है, कांस्टेंट प्रोपोर्शन में भी है, लेकिन यहाँ पास क्या है कि डिफिनिट प्रोपोर्शन में रहेगा, एक निश्चित मात्रा में। जैसे हाइड्रोजन जो लिया हमने, और आपने क्लास सेवन्थ में भी इसका सीखा होगा कि जब केमिकल फार्मूला और बैलेंस केमिकल इक्वेशन और बैलेंस करने के लिए जब वहाँ पास सीखा होगा तो वहाँ पास भी आपने देखा होगा कि डिफिनिट प्रोपोर्शन में होता है क्या, बाई मास यहाँ पास जो है आपका, तो वो हमारा केमिकल्स क्या देगा, constant proportion, law of constant proportion. एक व्यक्ति जो कि काफ़ी, जब भी आप एटम एंड मॉलिक्यूल्स किसी भी क्लास के लिए पढ़ते हो, एक व्यक्ति का नाम काफ़ी फेमस हुआ, वो व्यक्ति थे जॉन डाल्टन, ठीक है। तो जॉन डाल्टन जो कि अठारह सौ आठ में, ठीक है, एटीन एटी एट में, एटीन एट में, अठारह सौ आठ में डाल्टन ने अपना एटॉमिक थ्योरी दिया। डाल्टन एटॉमिक थ्योरी क्या है, तो डॉल्ट अकॉर्डिंग टू अगर डाल्टन एटॉमिक थ्योरी चले तो Dalton atomic theory provided an explanation for the law of conservation of mass and law of definite proportion. तो जो एंटोनी लवोजियर और जोसेफ एल प्राउस्ट ने law of conservation of mass दिया था, लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन दिया था, उसी को इन्होंने डिटेल में एक्सप्लेन किया, ठीक है, जिसको डाल्टन एटॉमिक थ्योरी भी कहा गया, डैट के नाम से भी जाना गया। डाल्टन एटॉमिक थ्योरी क्या है, तो देखिए डाल्टन एटॉमिक थ्योरी के सिक्स पोस्टुलेट भी आपको NCERT बुक्स में भी मिल जाएंगे। तो फर्स्ट क्या था, कहता क्या है।
All the matter is made up of a very tiny particles called atoms. Dalton ने क्या बोला था कि जो जितने भी मैटर हैं, जितने भी पदार्थ हिंदी मैटर को बोला जाता है, तो जितने भी मैटर हैं वो सभी छोटे-छोटे पार्टिकल्स से मिलकर के बने हुए हैं, जिसे एटम कहा जाता है। दूसरा उसने क्या बोला, atoms are individual particles which can not be created और destroy in a chemical reaction. ठीक है, वो law of conservation of mass भी यही कहता था कि मास को ना ही क्रिएट किया जा सकता है ना ही डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। लेकिन उन्होंने कुछ अलग बोला और इन्होंने बोला कि atoms जो है इंडिविजुअल है, इसे तोड़ा नहीं जा सकता। लेकिन बाद में भले ही ये गलत हुआ और उसके बारे में हम लोग आगे डिस्कस करेंगे, तो लेकिन यहाँ पास क्या हुआ, इसने उन्होंने बोला कि atoms जो है इंडिविजुअल है, इसको ना ही तोड़ा जा सकता है ना ही डिस्ट्रॉय किया जा सकता है, क्रिएट और डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। नेक्स्ट वन पॉइंट क्या था सिक्स पोस्टुलेट में से ही, atoms of a given elements are identical in mass and chemical properties. Atoms जो होगा, ठीक है, अगर किसी एलिमेंट्स का जो एटम होगा उसकी प्रॉपर्टी और अ, उसका जो आइडेंटिकल मास होगा, अगर मान लो एक और एलिमेंट्स उसी ढंग का ले ले तो उन दोनों का जो केमिकल प्रॉपर्टीज और मास होगा वो सेम ही से, से होगा, एक ही जैसा होगा। अगर एक ही मास में वाले दो एलिमेंट्स को ले लें तो उसकी केमिकल प्रॉपर्टी जो होगी वो सेम होगी। अब बताइए, कार्बन के बारे, सॉरी ऑक्सीजन के बारे में जानते हैं कि ये किसी भी आग को है वो जलने में मदद करता है, तो क्या दूसरा ऑक्सीजन अगर हम ले लेंगे तो वो क्या बुझाने में मदद करेगा? नहीं, दोनों की जो केमिकल प्रॉपर्टीज है वो सेम ही रहता है। नेक्स्ट वन है कि atoms of a different atoms have different, fourth postulate जो है difference, different mass and chemical properties. ठीक है, अगर अलग अलग हम एलिमेंट्स के अलग अलग एटम लेंगे तो उसकी जो केमिकल प्रॉपर्टी और मास होगी वो अलग होगी। बिल्कुल सही बात है, ये वो अलग ही होगी। अगला जो एटॉमिक, डाल्टन के एटॉमिक थ्योरी का जो आया था पॉइंट नंबर फाइव था, वो क्या कहता है कि atom combine in the ratio of a small, small which numbers to form compound. ठीक है, देखिए a small whole numbers to form compound कह रहा है कि atoms जो है कि atoms combine in the ratio of a small whole number to form compound. देखिए किसी भी कंपाउंड को बनाने में atoms जो है स्मॉल होल नंबर से ही फाउंड होता है। जैसे आपने देखा ये सी- ये बोलते हैं एच टू ओ में, तो एच टू ओ क्या है, यहाँ पास देखते हैं स्मॉल होल नंबर का यूज है यहाँ पास किसी भी कंपाउंड में, सी ओ टू में भी बोल रहे, आप शुगर का भी ले लेंगे तो, या आपका ग्लूकोज का भी ले लेंगे, ठीक है, काफ़ी सारे कंपाउंड आप लोगों ने बना रखा होगा और जानते भी होंगे। यहाँ पास नेक्स्ट वन जो लास्ट पोस्टुलेट था डाल्टन एटॉमिक थ्योरी का, वो बोला गया कि the the reactive में the reactive numbers and, ठीक है, the reactive number and kinds of atoms are constant in a given compound. देखिए किसी भी कंपाउंड में जो रिएक्टिव नंबर्स होंगे और उसमें जो atoms होंगे वो कांस्टेंट रहेंगे, ठीक है, वो कांस्टेंट रहेंगे। तो सिक्स पोस्टुलेट था, इसको आप NCERT बुक्स में भी, से भी नोट डाउन कर सकते हैं।
अब हम चले एटम्स की ओर, तो एटम को स्पेशली यहाँ पर डिफाइन करेंगे। सबसे पहले लिखना चाहेंगे तो लिख सकते हैं। एटम क्या है? It is the smallest unit of a matter which may or may not have may or may not have an independent existence but all the always takes part in a chemical reaction. ठीक है, फिर से एक बार वापस से दोहरा दे रहा हूँ। एटम क्या है? It is the smallest unit of a matter which may or may not be not have independent existence but always takes parts in chemical reaction. Atom वो छोटा से छोटा भाग पार्टिकल से है जो किसी भी एलिमेंट्स का होता है और वो केमिकल रिएक्शन में भाग लेता है। ठीक है, तो ये atoms का डेफिनेशन आप यहाँ से लिख सकते हो। एटो, एटॉमिक रेडियस भी होता है, तो किसी भी देखे आपने वो सेल वाला पढ़ा होगा, सेल बनाया जाता है जिससे बैलेंस निकालने वाला, तो ये यहाँ से एक सर्कुलर जो रेंज बनता है, तो यहाँ से इसका जितना भी आयोनाइजेशन पोटेंशियल आपने सीखा होगा कि किसी भी सेल से इलेक्ट्रॉन्स निकालने के लिए जो एनर्जी लगता है उसे आयोनाइजेशन पोटेंशियल कहते हैं। तो वो उसको क्या कहते हैं कि सेंटर से यानी न्यूक्लियस से आउटर मोस्ट सेल की डिस्टेंस को ही रेडियस कहते हैं, एटॉमिक रेडियस कहा जाता है। ठीक है, एटॉमिक रेडियस को जो है नापा जाता है, मेजर किया जाता है नैनोमीटर में। One nanometre equal to ten to power nine metre होता है। इसका एक पूरा टेबल आता है, atto femto pico nano micro milli centi deci deca hecto kilo mega giga tera peta exa करके। ठीक है, कहिएगा आप लोग अगर कमेंट करके तो हम इसको हम लिखवा देंगे आपको, नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ डिस्कस भी कर लेंगे उसको। नेक्स्ट वन चलता है एटॉमिक रेडियस, मैंने आपको यहाँ पर डिस्कस कर दिया। फिर होता है क्या, symbol of atoms of various elements. ठीक है, atomic mass, देखिए ये जो अभी आपको जो ये नोट्स आपको मिल पा रहा है ये हमारा पर्सनल नोट्स है जिसको कि ऑफलाइन क्लासेज में हमने यहाँ पर प्रोवाइड करवा रखा है। ठीक है, तो वो यही है। यहाँ पर atomic mass के सिंबल की अगर बात करें तो ए एम यू से इसको कहते हैं atomic mass unit. ऐसा यूनिट इसका यूज है, यूनिफाइड मास करते हैं। वन एम यू की बात कर ले, atomic mass unit equal to one point six into ten to power minus twenty seven K G होता है। ठीक है, यहाँ पर ये आप लिखना चाहें तो लिख लीजिए, लिख लीजिएगा, क्योंकि आगे क्लासेज में आपको ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ये रहेगा आपके लिए। ठीक है, one M U equal to one point six seven into ten to the power minus twenty seven K G. अगर हम बात कर लें इसके तो नेक्स्ट वन क्या है, ये मा ये लाया कहाँ गया से ये डाटा, ये लाया डाटा लाया गया है कार्बन ट्वेल्व आइसोटोप्स के से। ठीक है, क्या है इसका, ये नोट डाउन करना चाहिए, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है आपके लिए। Carbon twelve isotopes was chosen as the standard reference for the consuming atomic mass. Atomic mass reference लिया जाता है। देखिए जब तक आप किसी चीज़ को रेफरेंस नहीं लेते तो एग्जैक्ट वैल्यू का पता नहीं लगाया जा सकता। तो atomic mass निकालने के लिए रेफरेंस लिया गया था किसका, कार्बन ट्वेल्व आइसोटोप्स का। ठीक है, आइसोटोप्स का। और यहाँ पास आइसोटोप्स क्या होता है ये थोड़ा सा पॉइंट आप समझिएगा। तो एक ही तरह के, जैसे कार्बन है, आप कार्बन का कार्बन का ये ट्वेल्व जो है मास है, ठीक है, कार्बन का एटॉमिक नंबर छः होता है, इसका atomic mass होता है बारह, कार्बन का बारह भी होता है और एक कार्बन तेरह भी होता है, कार्बन चौदह भी होता है।
C thirteen, C, C twelve, C thirteen, C fourteen. Atomic mass, atomic number same रहे और लेकिन atomic mass जब चेंज कर जाए तो वो आइसोटोप्स कहलाता है, ठीक है। आइसोटोप्स और आइसोबार दो चीज़ यहाँ पास होते हैं, और जिसमें atomic mass सेम रहे और एटॉमिक नंबर चेंज कर जाए वो आइसोबार हो जाएगा। क्लियर। आगे चले, one atomic mass unit is equal to is a mass unit, uh, of to exactly one twelfth, यानी atomic mass यूनिट जो है वो क्या होता है, वन बाई ट्वेल्थ होता है कार्बन ट्वेल्व एटम का, ठीक है। वन बाई ट्वेल्व होता है कार्बन ट्वेल्व एटम का। ये नोट डाउन कर लीजिएगा, जो आपके अभी आपके स्क्रीन के ऊपर में दिख रहा है। ये पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप जब सीनियर क्लासेज में जाओगे और जब वहाँ पर टीचर बोलेंगे इस चीज़ को नोट्स लिखवाएंगे तो वहाँ पर थोड़ा सा आपको कन्फ्यूजन क्रिएट करेगा। नेक्स्ट वन है मॉलिक्यूल को डिस्कस कर लें। एटम हमारा यहाँ पर सभी क्लियर हो गया। मॉलिक्यूल, तो मॉलिक्यूल का डेफिनेशन लिखिएगा। It is defined as the, it is defined as the smallest particles of an elements in a compound, ठीक है। इसके बारे में डिफिनेशन तो मैंने सबसे फर्स्ट में भी लिखवाया, फिर से मैं वापस, वापस से बोल दे रहा हूँ, लिख लीजिएगा। It is defined as the smallest particles of an elements in a compound that is capable of an independent existence and so that all the properties of the substance, ठीक है। तो ये मॉलिक्यूल्स क्या है कि जिस कंपाउंड मॉलिक्यूल्स, तो सबसे पहले बात की कंपाउंड का सबसे छोटा भाग है, तो सबसे छोटा कण है, पार्टिकल्स है, और ये जिस भी पार्टि कंपाउंड में होगा उस, वो अपना गुण ही पूरे कंपाउंड को दे रखेगा, ठीक है। ये यहाँ पर आपका मॉलिक्यूल्स क्या हो गया डिस्कशन। आगे इसी के बारे में कुछ पॉइंट्स चलेंगे। तो मॉलिक्यूल्स को वो क्या किया जाता है, मॉलिक्यूल्स को और भी यहाँ पर हम लोग कर सकते हैं, इसके बारे में नोट पॉइंट लिख सकते हैं आप। It is a group of two और मोर that to chemically, ठीक है, फिर से लिखिएगा, it is a group of two और more that are chemically, chemically soldered together that is tightly held together to by the, all. देखिए ये पॉइंट थोड़ा सा मिस्टेक है यहाँ पर लिखा हुआ है, और ये मैंने बोला आपको कि ये हमारा ऑफलाइन का ये जो कर, क्लासेज का ये नोट्स है, लेकिन इसमें बच्चा लोग यहाँ पर गलत लिख रखा है, इसलिए पॉइंट को नो, नोट डाउन करने की ज़रूरत भी नहीं है, ना ही डिस्कस करने की ज़रूरत है। आगे चले इसका, तो मॉलिक्यूल्स ऑफ एलिमेंट्स की अगर बात करें तो इसमें कुछ पॉइंट आप नोट डाउन कर सकते हैं। Molecules of an elements are constituted by the same type of atoms. देखिए अगर एक एलिमेंट्स का, एक एलिमेंट्स को अगर हम मॉलिक्यूल्स के अगर एक एलिमेंट्स लें तो एक एलिमेंट्स का मॉलिक्यूल्स की अगर बात करें तो उसमें जो भी atoms होंगे वो सेम प्रॉपर्टी दिखाएगा, केमिकली सेम होगा, केमिकली प्रॉपर्टीज के अकॉर्डिंग, ठीक है। नेक्स्ट वन पॉइंट इसमें क्या है कि the number of atom, the number of atoms Consisting a molecules is known as its atomicity. देखिए ये एटॉमिसिटी के बारे में ये थोड़ा सा टफ हो जाएगा आपके लिए, लेकिन अगर इजी में समझना चाहते हैं तो किसी भी Atoms में, ठीक है, सॉरी किसी भी मॉलिक्यूल्स में जितने नंबर में Atoms अवेलेबल होते हैं, कैपेसिटी उसकी, उसी वो, वो हमारे एटॉमिसिटी की वैल्यू देती है। इसको परमाणुकता बोलते हैं हिंदी में, एटॉमिसिटी यानी capacity of atoms in a molecules is known as atomicity, एक सिंपल भाषा में, ठीक है। नेक्स्ट है molecules of some elements contain only one atoms known as monoatomics. देखिए मोनोएटॉमिक्स क्या हो गया, जिसमें एक ही Atoms होंगे वो मोनोएटॉमिक हो गया, और जिसमें दो Atoms होंगे वो डाई एटॉमिक्स हो गया। इस ढंग से पूरा मोनो डाई ट्राई करके टेट्रा कर पेंटा हेक्सा करके यह पूरी टेबल बन सकती है, ठीक है। नेक्स्ट वन आगे हम लोग चले तो यहाँ पास है मॉलिक्यूल्स ऑफ ए कंपाउंड जो कि डिस्कस करना है। तो इसमें आप टेबल समझ नोट डाउन कर लीजिएगा। ये atoms of a different elements, note down कीजिएगा, atoms of a different elements join together in a definite properties to form molecules of a compound. देखिए अब जब हम कंपाउंड बनाते हैं तो सिर्फ एक एलिमेंट से कंपाउंड नहीं हमारा बनता, ठीक है, तो दो या दो से अधिक एलिमेंट्स हम लोग उसमें ऐड करते हैं तभी ये कंपाउंड का फॉर्मेशन होता है। तो उस वक्त क्या कहता है कि atoms of a different elements join together in a definite proportion. अब यहाँ पास जब कंपाउंड बनेगा तो डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स होंगे, डिफरेंट डिफरेंट उसके Atoms होंगे, और जब एक दूसरे से मिलते हैं तब वो क्या फॉर्मेशन होता है, तब वो फॉर्म करते हैं मॉलिक्यूल्स ऑफ ए कंपाउंड का, ठीक है। ये क्वेश्चंस जो मैंने काफ़ी टाइम में आप सभी से पूछा भी था, आयंस क्या होता है, आयंस के बारे में डिस्कस कीजिए। तो देखिए आयंस क्या है कि जब कोई एलिमेंट्स, चाहे वो मेटल हो या नॉन मेटल हो, चार्ज हो, चार्ज फॉर्म में होता है, जब उस पर कोई पॉजिटिव चार्ज हो जाए या निगेटिव चार्ज हो जाए। अब ये पॉजिटिव निगेटिव क्यों कब होता है, किस सिचुएशन में होता है, वो चीज़ समझिएगा। वो होता है जब आप इलेक्ट्रॉन्स को डोनेट करता है तो वो पॉजिटिव चार्ज हो जाता है, जब वो इलेक्ट्रॉन्स को गेन कर लेता है तो निगेटिव चार्ज हो जाता है, ठीक है। तो इस सिचुएशन में वो किस फॉर्म में चला जाता है, आयोनिक फॉर्म में, वो मेट, वो मेटल हो या नॉन मेटल, ठीक है। तो आयंस का डेफिनेशन अगर आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो, compounds composed of metals and non metals contain charge species, charge are known as ions, ठीक है। वो कंपाउंड, ठीक है, कंपाउंड भी बोल सकते हैं, एलिमेंट्स भी बोल सकते हैं, एलिमेंट्स भी आयनिक फॉर्म में होता है, ठीक है। तो जब वो चार्ज में आ जाए, ठीक है, तो उस वक्त वो चार्ज वाले फॉर्म में ही उसको क्या कहते हैं, आयंस कहते हैं। आयंस दो तरह के, positive ions, negative ions. Positive ions जो होगा वो पॉजिटिव चार्ज वाले, निगेटिव आयंस होगा वो जो निगेटिव चार्ज वाले। नेक्स्ट वन टॉपिक डिस्कस करें तो आयन क्या है, एक और बार इसको अगर दूसरे भाषा में अगर हम लोग चेक करें तो Ions and ions is charge particles can be negatively और पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। आयंस वो चीज़ है, वो पार्टिकल्स है, वो कण है जो निगेटिवली या पॉजिटिवली चार्ज होता है। नेक्स्ट वन है और निगेटिवली चार्ज आयंस, हम जिसके बारे में हमने डिस्कस ऊपर में किया था, ठीक है, कि दो तरह के आयंस होते हैं, पॉजिटिव और निगेटिव। तो ये निगेटिवली जो चार्ज आयंस होगा वो उसे एनायन कहते हैं। क्या कहते हैं? एनायन कहते हैं। और पॉजिटिवली जो चार्ज होगा उसको कैटायन कहते हैं। नेक्स्ट वन कहते हैं क्या, और ये इलेक्ट्रोलाइसिस जब कीजिएगा ना तो उस वक्त आपको ये इसके बारे में डिटेल्स में समझ में आएगा। Ions may consist of a single charge atoms on a group of atoms that have not charge on them. देखिए इस, इस पॉइंट को भी नोट डाउन कीजिएगा, मैंने ये लिखवाया था अपने क्लासेज में। Ions may consist of a single charge atoms और ए ग्रुप ऑफ एटम। देखिए अब एक कंपाउंड में लीजिएगा तो कंपाउंड में यहाँ पास देखिए तो वो न्यूट्रल भी हो जाता है किसी किसी सिचुएशन में। जैसे मैंने आपको सोडियम क्लोराइड जब कंपाउंड बनता है तो सोडियम का पॉजिटिव आयन और क्लोरीन का निगेटिव आयन, तो ये दोनों जब कंपाउंड आयंस एक दूसरे पे जब कंपाउंड का फॉर्म करता है तो इसमें यहाँ पास न्यूट्रल हो जाता है, ठीक है। और किसी किसी सिचुएशन में जो है आपका वो अलग भी हो सकता है, मान लीजिए टू प्लस हो जाए और सिंगल माइनस भी हो सकता है, लेकिन एन ए सी एल का एक एग्जाम्पल है जो यहाँ पास न्यूट्रल, काफ़ी सारे कंपाउंड ऐसे भी हैं जो न्यूट्रल हो जाता है, इस पर कोई चार्ज नहीं। इसलिए ना बोला जाता है कि सो, जो साल्ट है वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करता है। अब चार्ज ही नहीं रहेगा तो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कैसे करेगा, है ना। ये पॉइंट को ध्यान देने की जरूरत है। नेक्स्ट वन पॉइंट है, a group of atoms carrying a charge is known as a polyatomic atomic in a ions, ठीक है। देखिए वो ग्रुप जो आयंस को चार्ज कैरी करता है, वो ग्रुप ऑफ Atoms जो चार्ज को कैरी करता है उसे पॉलीएटॉमिक कहते हैं, पॉलीएटॉमिक आयंस कहते हैं, ठीक है। पॉलीएटॉमिक आयंस फिर से एक बार डिस्कस कर दे पॉलीएटॉमिक आयंस को कि वो ग्रुप ऑफ एटम होता है जो चार्ज को कैरी करेगा। नेक्स्ट वन पॉइंट है, ions may consist of a single charge atoms और a group of atoms that have not charge on them. Ions, इसके बारे में मैंने अपने ऊपर में ही डिस्कस किया कि आयंस जो है किसी किसी कंपाउंड में चार्ज होने के बावजूद भी वो न्यूट्रल होता है। उसका सिचुएशन मैंने दिखा है कि प्लस और माइनस दोनों अगर एक साथ में आ जाएगा, एनायन और केटायन एक साथ एक साथ में आएगा तो वो न्यूट्रल स्टेट में चला जाता है। नेक्स्ट वन यहाँ पास हम लोग चले तो मोस्ट इंपॉर्टेंट अब जो टॉपिक है वो डिस्कस कर रहे हैं, वो टॉपिक है वैलेंसी। काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम इसमें होता है और काफ़ी लोग काफ़ी टाइम तक नहीं सीख पाते। वैलेंसी क्या होता है, तो देखिए कंबाइनिंग कैपेसिटी को ही हम लोग वैलेंसी कहते हैं। एक बार समझिए, एक लाइन में एक छोटा सा ये combining capacity of an elements is known as valency. किसी भी एलिमेंट्स का कंबाइनिंग कैपेसिटी क्या है वो उसकी वैलेंसी कहलाती है। वैलेंसी को यूज कहाँ है, तो वैलेंसी का मैंने आपको बताया था कम, जब पिछला वीडियो मेरा कंपाउंड बनाने का how to मेक या क्रिएट केमिकल ये फार्मूला बताया था, तो उसमें मैंने आपको इसके बारे में डिस्कस किया था। तो केमिकल वैलेंसी जो है केमिकल फार्मूला बनाने में काफ़ी ज़्यादा यूज है इसका, ठीक है। वैलेंसी का यूज निकालने का काफ़ी सारे तरीका भी है इसमें, ठीक है। अभी यहाँ पास बता दें ये केमिकल कंपाउंड बनाने में मैंने इसको डिस्कस कर दिया। वैलेंसी क्या है, कंबाइनिंग कैपेसिटी ऑफ एलिमेंट्स होता है, ठीक है। और आगे हम लोग अगर डिस्कस कर लें तो इसको एक और तरीके से डिफाइन किया जा सकता है कि it is define as the reactivity mass of molecule substance. नहीं, ये अलग टॉपिक आ गया, हाँ ये अलग थोड़ा सा टॉपिक आ गया है, ठीक है। मैंने इसके बारे में भी ऊपर में, सबसे ऊपर में ही डिस्कस किया था कि एटॉमिक मास जो होता है बाबू, एटॉमिक मास जो होता है वो रेफरेंस ले, ले लिया गया है one by twelve carbon atom से, और इसी के आधार पे और अदर एलिमेंट्स जो भी अभी तक जो मैनमेड हो या नेचुरल हो उन सभी का जो है यहाँ पर एटॉमिक मास निकाला जा रहा है और निकाला गया है। ऐसे जनरली एटॉमिक मास जो है ना वो आपका उसका एटॉमिक नंबर से दोगुना होता है, ठीक है। अब है मॉलिक्यूलर मास की बात कर ले तो मॉलिक्यूलर मास क्या होता है ना कि किसी जब कोई कंपाउंड जैसे एच टू ओ की बात कर ले मॉलिक्यूलर मास, तो हाइड्रोजन का मास एक होता है, यहाँ पास दो एटम्स है यहाँ पास हाइड्रोजन का, तो इसका वन इंटू टू हो जाएगा, और प्लस में ऑक्सीजन का मास कितना होता है सोलह, तो सोलह और दो ये अट्ठारह हो गया, तो ये उसका जो हो गया मॉलिक्यूलर मास हो गया, ठीक है। तो यहाँ पास इसका हम लोग लिखेंगे अठारह एम यू, ठीक है। ये मॉलिक्यूलर मास होता है किसी भी कंपाउंड का। आप लोग सी ओ टू का क्या होगा वो बताइएगा हमें, ठीक है, सी ओ टू का क्या होगा या एन ए सी एल का क्या होगा मॉलिक्यूलर मास, तो ये चीज़ें आप कमेंट करके बताइएगा। अगर आपको नहीं समझ में आया होगा तो एक बार आप वापस से हमें बता दीजिएगा, हम उसको फिर से देख लेंगे और उसको क्लियर कर देंगे, ठीक है। Formula unit mass, formula unit mass जो है मॉलिक्यूलर मास हो गया। अब हम लोग यहाँ पर से डिस्कस कर ले फार्मूला यूनिट मास को, तो formula unit mass is calculated in the same manner of a calculated the molecular mass. तो जिस तरीके से हमने मॉलिक्यूलर मास को निकाला सेम टू सेम वहाँ पर फार्मूला यूनिट मास भी निकालते हैं, ठीक है। I hope यहाँ तक कोई चीज़ें जो है दिक्कतें नहीं आई होगी और, और क्लियर हो रहा होगा, ठीक है। अब देखिए एक नंबर है जो का, काफ़ी टाइम से आपको ये इलेवेंथ क्लास में भी खास करके आपको इसके बारे में आएगा, जब काइनेटिक्स चैप्टर पढ़िएगा काइनेमेटिक्स, तब यहाँ पर एक एवोगैड्रो नंबर एन ए है six point zero two two into ten to the power twenty three होता है आ, इसका। तो एक मोल, जब मोल कॉन्सेप्ट चैप्टर है केमिस्ट्री में आपका इलेवेंथ क्लास में, तो वहाँ पास इसका भी काफ़ी ज़्यादा डिस्कशन होगा विस्तार से, ठीक है। मोलर मास को एक और बोला जाता है उसका नाम, ये ग्राम एटॉमिक मास भी बोला जाता है, ठीक है। मोलर मास को ग्राम एटॉमिक मास के नाम से भी हम लोग जानते हैं। और फाइनली हम लोग अब लास्ट यहाँ पर टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, और I hope कि आपको मॉलिक्यूलर मास हो, एटॉमिक मास हो या compound sorry formula unit mass हो, वो सारी चीज़ें क्लियर हो गया होगा। तो फाइनली हम लोग अब यहाँ पास आए हैं फार्मूला on it this concept, formula क्या है, नंबर ऑफ मोल्स कैसे निकालेंगे। तो देखिए नंबर ऑफ मोल्स निकालने के लिए जो फॉर्मूला है वो होता है कि गिवन मास और मोलर मास। मोलर मास कैसे निकालना है मैंने आपको बता दिया, और गिवन मास के जगह पे आप atomic mass रख सकते हो, ठीक है। तो atomic mass और मोलर मास, यहाँ पर गिवन मास और मोलर मास दोनों के रेशियो को ही जो वैल्यू आएगी वो मोल की वैल्यू आएगी। Number of moles in atoms पूछेगा आपसे तो वो उसके लिए आप सिंपल यह फार्मूला यूज कीजिएगा, यानी गिवन मास और मोलर मास। तो आप प्रैक्टिस कीजिए दो चार दस Atoms के लेकर के और उसका मोल्स निकालिए, नंबर ऑफ मोल्स निकालिए उसमें, ठीक है। I hope कि चीज़ यहाँ पर तक क्लियर हो गई। अब पूछे कि नंबर ऑफ Atoms या मॉलिक्यूल्स पूछे तब क्या करेंगे, तो जब नंबर ऑफ Atoms या मॉलिक्यूल्स भी पूछे तब वहाँ पास भी आप लोग इसी कुछ इसका, इसी फॉर्मूले का यूज कीजिएगा, गिवन मास और बाई मोलर मास का, ये दोनों के रेशियो का जो वैल्यू होगा नंबर ऑफ मोल्स का भी वैल्यू देगा और नंबर ऑफ Atoms और मॉलिक्यूल्स का भी वैल्यू देगा, ठीक है। यहाँ तो कोई दिक्कत, इसके अलावा कोई डाउट्स आपका, ठीक है, कोई डाउट्स नहीं होगा। Atoms and molecules chapter काफ़ी बेहतरीन ये स्टडी नोट्स है जो कि हमारे ऑफलाइन क्लासेज का है। आप अगर इस नोट्स को चाहते हैं तो ज़रूर आप हमें मैसेज कीजिए व्हाट्सएप पे, और नीचे व्हाट्सएप का लिंक है, आप डायरेक्टली ज्वाइन कीजिए और वहाँ पास जो भी डाउट्स है आपके इसके स्टडी रिलेटेड वो आप वहाँ पास डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं। और आगे से क्लास कंटिन्यू कर रही है और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेंबर को बढ़ाइए, क्योंकि लाइव क्लासेज आपका स्टार्ट हो सके, ठीक है। अभी नए हैं हम लोग इस चैनल के ऊपर में, काफ़ी लोग जुड़ चुके हैं फिर भी। चलिए, इस वीडियो को पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक शेयर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद आप लोगों का आज की इस वीडियो को देखने के लिए।